आज जु यह है ना चोदवा मंत्र होगा इसा पुतर जी हाँ चोदवा मंत्र है ना दो हो कैसे चलिए हाँ चोदवा मंत्र है वन फोर प्रियास संतू सूल्यह यंतारो ये मगवानो जनानाम उर्वान दयंत गोनाम मंत्रार्थ वे तुमारे अगने स्वाहुत अच्छे पैकार से आहवान किये गए प्रियास़ा प्रिय सूल्यह सरजन सी एस्वर्वान प्रेरग संतू हो ये जो मगवानो अस्वर्वान जनानाम जनों के गोनाम शब्दों के जनतारो येमन दयंत करने वाले और उर्वान शब्द शीलो को द्यंत देते हैं आव्यार्थ जो मगवान अर्थात एस्वरेवान है वे ही लोगों का नियमन नियंतन करते हैं उर्धातुकार्ट जाना उर्धातुकार्थ इंसा करना सहना होता है उन उर्धात गतिशील जानी सहनशीन को देते हैं नियंता लोगों का कर्दव्य है कि जो लोग विद्वान हैं करमशीन हैं जिने अनेक कार्णों से बहुत कुछ अनुचित भी सहना पड़ता है उनको सहयोग देते रहे हैं किन रॉप्त अगने अगद्वान करने। ₹ॉ इस्थामा स्टो काि है . उत्पन करना एश्वल्य होना सूख आर्थ प्रेड़ना करना मगवानों में मग दातु का आर्थ एश्वल्य होना जना नाम में जन दातु का आर्थ उत्पन होना उत्पन करना गो नाम में गुदातु का आर्थ शब्द करना मनन करना जनतारों में यम आवरन करना पोशन करन नियमन करना, उर्वान उधातू, शब्द करना, विश्वास करना, वयन्त में दे, पॉन करना, पालन करना, ओन्तम्द्रम। ओन्तम्द्रम। वुजन भेत ध्जैता है कि इस मंत्र चत्रुद्र साथ दामां मंद्र कसर करें। ओन्तम्ध अगने स्वाहुत प्रियाशा सम्त सूरया, यंतारो है मघवानों जनानाम, और वांदयंत गोनाम। कि यह रहें कि तुम्हारे लिए तुमको आधी अर्धिश्पकार से इन सर्वनामों में गिहन कर लिए जाते हैं तुए भी कह सकते हैं बैदिक प्रियोग है लोकिक संस्रफ में संभुधात पे जैसा प्रियोग ना मिले अगने फे अगने संबोधन है अग अग्रणी प्रगसील स्वाहूत सू आवूत अच्छी प्रकार आवान किये गए हम दान करना आदान प्रदान करना के अगने है वेजमें सामानता स्वाहूत आदी सब देट्स प्रकार के जो पद मिलते हैं उनमें वे आवान करना अधातु का अर्थ भी ग्रहन किया जाता है। अर्थवा कह सकते हैं कि हुँ धातु में दान करना आदान परदान करना के साथ साथ। आवान करना बुलाना का अर्थ भी नहीं तो माना जाता है। कि यह से जहम चाहें समझें जो व्यापक रूप से प्रियोग है मानने है वेशे स्विकार करना होगा जैसारी हम प्रेम से आप से कहते हैं कि बेद लोग कि संस्तर की ब्याक्रण के अनुसार तो नहीं चल सकता पुछती यही होगा कि आप अपनी ब्याकण को बेद के अनुसार बना लेए इस सत्त को हमें स्विकार करना चाहिए तो थे उत्तम प्रकार से आवान किये गए अग नहीं कह रहें प्रियासा हा प्रिये जन्र इस छोटे से मंत्र में बैदिक प्रियोग बहुत तो यह भी स्वाहूता में बुधातु का यह प्रियोग भी प्रियासा हा प्रिये का बहुबचन प्रियासा हा लोग कि संक्रत में होगा प्रिया हा उसमें सा नहीं होगा बेद में ये रूप बनता है प्रियासा, प्रिये लोग, प्रिये का बहुबचन, प्रियासा, संत हूं, असधात का बहुबचन हूं, ये तो सामाने प्रियोग है, हूं, सूरया, ये सूर का बहुबचन, सूरय प्रयोग भी बैदिक ही है सो कि लोकिक में खोजना कटिन होगा कि भैदिक प्रयोग इसमें भाहुत है इसली हमें यसी चीखने समझने में सुगधा होती है इ PLAYING भासा क्या Representative बैदिक भासा से किस प्रकार से को सलग हो जाता है और इस बात को ध्यान में रटकर ही वेद को पढ़ा समझा जा सकता है। यह दिन लोकिक संस्टत के व्याकण के बिंदुपिसर्ग के अनुसार इसका अर्थ प्रियोग हम पोजना चाहेंगे तो कठनता हो सकती है। यह हमें सद्ध्यान में रखना होगा। तह रहे हैं के उत्तम प्रकार से आवुद किये गए अगनी। अग्रणी। तुए तुम्हारे प्रियासा प्रिय जन जो प्रिय लोग हैं वे सूरयाह संतु सूर हो। अब ये सूर क्या है? सूर का अर्थ भी जो आप सूर कहते हैं उसके लिए भी सूर सब्द भी आया है और उसका अर्थ विद्वानों ने सूर जैसा ही किया है। अधि सूर्य आया है। सूरो में सूर्य महा सूर्य अधि सूर कहा गया है। तो सूरया वह वचन में है। सू प्रसवे, सू आयस्वर्य और सू प्रिरणे। कि सुधातुकार्थ अईश्वर होना है sophisticated करना उत्पन करना और सुधातुकार्थ प्रेमाना सरजण अईश्वर के अर्थ में ये सूर। सूम जैसे सब्दात तो परमेश्वर के अग्निके योगप्री जन होंगे वो कैसे होंगे वे सूर होंगे स्रिजन सूल वे स्रिजन सील होंगे स्रिजन करने वाले होंगे विनास करने वाले नहीं होंगे सूरयाह स्रिजन सील स्रिजन करने वाले कुछ उत्पन करने वाले कुछ नई रचना करने वाले हूंगे और आईस्वर शाली हूंगे जी हाँ ये सब भी है हम आईस्वर की कामना करते हैं आईस्वर होना ही चाहिए जो परमेस्वर के प्रीजन है जो सज्जन हैं वो पासक हैं जो बेद के अल्याई हैं बेद के स्वाध्याई देता हैं उन्हें आईस्वर्यवान होना ही चाहिए जदि नहीं हैं तो यह उन कुछ लोगों का नहीं पूरे समाज का पतन हैं समाज के पतन का कारण ही यहीं है कि बैदिक विद्वान बेद के स्वाध्याई तो साधन ही नहाएं आईस्वर का उपभोग जब बेद बिरोधी जन बेद से दूर रहने वाले लोग अबैदिक लोग कर रहे होंगे शासन सत्ता धन्बल अबैदिक लोगों के हाथ में है और बैदिक लोग साधन ही नहाएं इसे लिए समाज का पतन हो रहा है इसको इस पासना करते हैं परमै सर्वान परमै सर्वान हम उसके उपासक है तो हमें भी आयस्वरेवान तो होना ही चाहिए। हम सोम की उपासना करते हैं, सोम की कामना करते हैं, उसका आर्थ भी है, स्रिजन आयस्वरे प्रेणा, हमें प्राप्त हो और हम उसनों को देने की सिती में भी होगा। तो जब वेद के स्वाध्याई वेदिक विद्वान अैसी सिती में होंगे, उनके पास आईस्वरे होगा, तो समाज को उचित बार्दरशन प्रेयना प्राप्त होगी, संपूर्ण समाज उन्नत करेगा, संपूर्ण समाज आईस्वरे साली होगा। ये प्रियासा संत सूरया तुम्हारे प्रिये जन ऐस्वरे साली हूँ, सिजन सील हूँ, प्रियना दाई हूँ यंतारो ये मघवानो जनाना ये अर्थात जो किन के लिए कहा जा रहा है? ये बवचन में है, तो ये एक मात्र अगनी परमेश्वर के लिए तो नहीं कहा जा रहा है, ये उसके प्रियासा प्रिये जनों के लिए कहा जा रहा है, ये जो जो उस परमिश्वर के अगनिके प्री जन हैं वे कैसे होंगे यंतारो यही भोवचन में है यमन करने वाले हो नेमन नियंतरण करने वाले हो यंतारो वे नियंतरण करने वाले हो उनका नियंतरण कोई न करे अब देख रहे हैं समाज में बिप्रित परिस्टी है इसलिए का फटन हो रहा है से सबसे अक्त्र क्क रहे हैं को डिश कॉइद важ का थिज़ को देखा आ रर稜़क क गई तो एदिक दिश्वान कंट पहा जा को सबेसरे कुंद हो ऑप्लॏं बिद्वान तो किसी भी से के नहीं है यह तो इस पर स्काइब है अपड़ कहने से इतना लग सकता है कि नहीं भाई हम कुछ तो पढ़ लेते हैं परन्तु बैदिक वेवस्था के अंतरगत उन्हें अपड़ ही कहा जाएगा महर्स दयानन सरसोती जैसे आदने जुटके परमविद्वान ने कहा कि आप लोग हमें महर्स कहते हैं जिद में उन महर्सियों के समय में हुआ होता तो मेरी गिंती भी संभवता साहरण पढ़े लिखे लोगों में हो पाती तो बैदिक समाज की परिकलपना वो है दयानन जी अपनी विनमर्ता से कहते हैं यह ठीक है हमने महर्स कहते हैं लेकिन यह कहते समय कि यवल उनकी विनमर्ता नहीं है उनकी पीड़ा भी है कि आज की सितिय यह है कि थोड़ा बहुत भी जो हम लोग कर पा रहे हैं निस्चित रूप से कहने दीजिए यह कोई से नकारात्म कर्थों में न ले कि हम और आप भी आज के समाज में बड़े बैजिक विद्वानों में हैं हम और आप भी ऐसा न समझें कि मैं अपने लिए कह रहा हूँ कि मैं बहुत बड़ा दुद्वान हो गया हूँ मैं निस्चित रूप से कह रहा हूँ हम और आप सभी आप देखिए करोणों लोग गिनों ने वेद को देखा छुआ नहीं वेद का एक मंत्र नहीं जानते वेद की चार सहिताओं के नाम नहीं बता सकते वेद का पहला या अंति मंत्र नहीं पढ़ा उन्हों ने उनकी तुलना में हमा बहुत बड़े विद्वान आए ज़िए कहा जाए तो अनुचित तो नहीं होगा ना इतना हमें कहना चाहिए इतनी सालिंता बिनम्रता भी नहीं होनी चाहिए कि सप्ट को नगारा जा सके यह अहिंकार नहीं यह पीड़ा है या समाज में स्टिझ ये है कि करोलो लोगों को बेद से इतना दूर कर दिया गया है कि जो हमारे साथ इस वेतित अच्छा में कुछ समय भी जुड़ गया है वो करोणों लोगों के तुलना में बहुत बड़ा वेति का विद्वान है ये सत्य है कि आप करोणों लोगों के तुलना में बहुत बड़े वैदिक विद्वान है यह सत्य थाय, कटू सत्य है, परंतू सत्य है यह, यह अच्छी बात नहीं है, इतना कह सकता हूँ बिजमर्दा से, यह अच्छी बात नहीं है, कि हम लोगों ने जो थोड़ा सा स्वाध्याय किया है, हम इस युक्के सबसे बड़े बैदिक बिद्वान हैं। ऐसा होना चाहिए कि बहुत से बड़े बिद्वान होते और उनके मद्य हम लोग प्रियास करते क्या हमें भी बैठने का सोबाग प्राप्त होगा, क्या हमें उनसे कुछ सीखने जानने का सोबाग प्राप्त होगा, परंतु ऐसा है नहीं, हमाग जो थोड़ा सा जानते हैं, कर वेद का प्रकास पहुचाएं। यंतारों जो इस्वर के प्ली जन हैं, वेद के स्वाध्याई हैं, उपासक बैदिक जन हैं। तो यंतारों नियंतर्ण करने वाले हो। समाज के नियंतर्ण की सामर्थ सक्त सत्ता उनके पास होनी चाहिए। मघवानों के मघवान हो। इस मघवान को समझें हमेरे मित्र ने प्रश्न किया था आज कल में ही। तो भगवान सब्द पर तो यह भगवान, धनवान, विद्वान इस सब्द आया है मघवान। मघ से युक्त। अब यह मघ क्या है। मघवान को आप देखेंगे। मघ धातु कार्थ भी अईस्वर होना धन होना लिखा। मघवान है अईस्वर वान हूं धन वान हूं। सामानता विवहार में दोनों को एक मान लिया जाता है। विवहारे ग्रस से बहुत कुछ एक है भी। जदि धन है तो आईस्वर भी है और आईस्वर है तो धन भी हो जाएगा। तो दोनों एक दूसरे से इतना जोड़े हुए हैं कि सामानता लोक विवहार में बोलचाल में हम लोग यह कहीं मान लेते हैं। सब्द अलग अलग है। धनकार था है उत्पादन जो कुछ उत्पादन हो पा रहा है करसे उत्पाद हो जानने किसी प्रकार का। वो साधन सामग्री बस तुमें आपके पास पढ़्यापक हैं। यह धन है आपके पास अन्य भी धन है भूमिभवन भी धन है सुन रतनाद भी धन है यह सब उत्पादन किया जाता है। यह सब धन आपके पास है तो आप धनवान है। आइस्वर का आर्थ है इस्वर होने के सथी। इसथा तो है इसका आर्थ है इस्वर होना सासन करना जिसरी समय हम लोग पहते हैं। उसका सासन होता है वो सासन ब्यवस्ता चलाने के सामर्थ रखता है इस्वर का आर्थ है सासक। इस्व से इस्वर और इस्वर से अैस्वर सब्द बना। आपके पास आज़ो है, इसका अर्द है, आपके पास सासन करने के हैं। तो जो हमने गाल भिवहार, बीवहारर रूप में, जिसके पास भहुत धन हैं। वो कुछ लोगों पर शासन तो करता ही है। कुछ सेवक कर्मचारी उसके पास सीधे होते हैं वोंका सासक हो जाता है और धनवान, व्यक्तिका, सासन, अनुसासन उसकी बात समाज में सामनता लोग जूते हैं तो समाज का भी अनुपचारिक सासक वो हो जाता है इसके पास धन है और मान लीजिए किसी अन्यमादम से वो सा सासक है कि आज की दुस्ट से कह लीजिए वो मंत्री मुख मंत्री बन जाता है तो सासक हो गया हम सासक हो गया तो धंतों हो ही जाएगा कि किसी ब्रिक्ति विशेश का नाम ना ले वो मैं कहता हूं यह हम लोग कि दलों की बात नहीं करते किसी वी डल से किसी समय इस देश में ऐसे महान नेता रहे हूंगे जुन्होंने निर्धंता में जीवन यापन किया और अंति समय तक उनके पास निर्वा की बहुस्खाएं नहीं थी लाल बहादरु सास्त्री बुलजारी लाल नंदा जैसे कुछ उद्राण मिलते हैं प्रूंतों आज देख लें वो किसी भी दलका हो वो अपने प्रारम्य कवस्था की कठनाईयां तो सुना सकता है कि वो उसका जन्वेक सामाने परिवार में हुआ और कैसे कैसे संगर्श करके वो आगे बढ़ा कोई कौन सा छोटा सा कारे करता था आज वो कहीं का मंत्री है कहीं का मुख मंत्री है कोई अर बड़े बदपर है barking तो क्या उसके पास आज भी धनका आव है मैं आज उसके पास हजारो करोड़ो की संपति है फ्रले ही कभी उसके पास परियाप्त भोजन की बेवस्था न रही हो जीवन के प्रारंबिक समय में परन जब वो राजनेता हो गया सासन सत्ता आ गई आईस्वर आ गया तो धन तो आही गया तो धन और आईस्वर इस प्रकार एक दूसरे से जुड़े होते हैं धन है तो अईस्वर हो जाता है अईस्वर है तो धन हो जाता है और इसकी कामना बेज में की गई है यह अनुचित नहीं है इतना पुना दोहरादू कि बैदिक साधना में बैदिक संस्कृत में सत्त सनातर बैदिक धर्म में धन अईस्वर होना अनुचित नहीं है पेरे पास नहीं है अभाव है तो इसका यर्थ नहीं है कि मैं कहूं कि नहीं अर्जित नहीं कर सके लेकिन आपको करना है मैं विकुल कह रहा हूं अपने युवा साथियों से बच्चों से भी से स्वोग से कि ऐसे पीतरागी सन्यासी त्यागी अपड़ रहीं न पने धन और अइसुर अर्जित करने का प्रियास करें तभी आप समाज में वेद का प्रचार प्रसार कर सकेंगे वह हावस्यक है यंतारो ये मखवान हूं समाज का निंतर करने वाले हूँ मखवान धन और अईस्वर से युक्त हूं जना नाम लोगों की हाँ जना नाम में एक बात और बता दू ब्याकरण की छोटी सी बात है संस्क्र ब्याकरण में भी ये बात मानने है ये सस्टी विवर्ति पहुपचन है जना नाम तो सामान ता दूब भासा में आप कह सकते हैं सस्टी में का होजाता है तो लोगों का नहिंहें सस्टी विवक्त का प्रयोग संस्क्रत में मे केवत में भी उता है इन लोगों में जना नाम कार्थ हूआ जन में तो जो जनसामान हैं बहुत से लोग हैं उनके मद्धे आप यंतारों नियंतन करने वाले हूं मखवान हूं धनवान एस रिवान हूं पूर्वान पूर्वान भी होना चाहिए पूर्वान में उधातू है उसका आरफ है शब्द करना शब्द करना विश्वास करना शब्द करना का आरफ पर ही हो जाता है कि आप स्वाध्याई सील हों सब्द जुक्तु हों विद्वान हों और लोगों को उपदेश कर सकें पढ़ सकें और पढ़ा सकें सामान आज की बोलचार की भासा में कहें कि आप पढ़ने पढ़ाने में समर्थ हूं पूर्वान शब्द यूग्ट विद्ध्या यूग्ट बचन यूग्ट दयंत गो ना दयंत क्रिया के लिए है गो नाम यहां भी जैसे जना नाम था उसके साथ यह आया है गो नाम गो सब्द कार्थ भी सब्द ही होगा गो धातुकार्थ सब्द करना है तो इसमें इसका यही अर्थ लिखा है उर्वान सब्द सीदों को दयंत देते हैं देधात कार्थ दान करना देना ही होता है पालन करना भी है तो जो लोगों में नियंतन करने वाले हैं एस्वर्वान सासन करने वाले हैं गो नाम सब्द सीदों में उर्वान सब्द सीदों देखे क्या कह रहे हैं गो नाम उर्वान बहुत से लोग पढ़े लिखे हैं बहुत से लोग जानकार हैं विद्वान हैं गो नाम उर्वान पढ़े लिखों में विद्वान विद्वानों में विद्वान जिसा के भी कहा कि बैदिक संस्क्रत में विद्वान तो सब को होना होता है आज हम कितने पर प्रिक्त को विद्वान कह देते हैं जो हमारी आदस बैदी संस्क्रती है इतना तो साधानते आधिक्तम लोगों को होना चाहिए और उनमें जो विद्वान हो उसे वास्तों में बहुत बड़ा विद्वान दोना चाहिए हम स्विकार कर लें दिनमरता से जैसा कि हम ने का हम और आप भी आज की परसिती में बहुत बड़े विद्वान हैं परंदो हमारा स्वपन कलपना यही है कि हम ऐसा पैदिक समाज बनाएं जहां हमारे आप से अधिक विद्वान बहुत से लोग हूँ बिद्वानों में बिद्वान दयंत देते हैं उस परमिस्वर का सानित हम ताप करते हैं उसके अनुसासन में उसके आइसर में चलना चाहते हैं उसके नियंतर में रहना चाहते हैं दूसरों पर समाज पर नियंतर हम कर सकें यह भावना है जिससे समाज को अच्छी दिसा में चला सकें। और विद्वानों में विद्वान बंकर समाज को इस विद्द्या का दान करते रह सकें। ये हमारी कामना है भावना है इसके साथ हम आज की इस चर्चा को विराम देते हैं अब आप लोगों का जो ही प्रस्ण हो विशार यंग कि रख सकते हैं कि पूंखंद्रम करते हुआ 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 है कि पूछ लेजिए नहीं तो फिर समापन करें हुआ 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 है लोगों के मनों में कार दिये जैसे अजगर करें नचागरी पंची करें नकाज तो इस तरह कि समाज में बेद तो कहता है हम धने अत्वर के वामी बने तो अनिक तरह कि व्यक्ति को निटला बनाने के लिए अनिक ब्रांदियं प्यात रखें जी हां हमारे समाज को पतन में ढखेलने के लिए यह सब प्रियास लोगों ने किये हैं और उसी से हमें उबारना है निश्चित रूप से ये भी कहा है हम लोग इसी को मामते हैं उनका अजगर करें ने चाकरी अजगर क्या पड़ा रहता है और कोई उसके मुह में अपने आग घुज जाता है नहीं अजगर को अपना भोजन प्राप्त करने के लिए परिसरम करना पड़ता है अपने सिकार को तलासता है मौका देखता है उसको लपेटता है तोड मरोड कर फिर उसको निगलता है उसे भी अपना सिकार अपना भोजन पाने के लिए बहुत जोजनाबध तरीके से परिसरम करना पड़ता है ऐसा नहीं कि वो एक स्थान पर पड़ा रहेगा और उसका लुजन तलास्टे रहते हैं ये तो नगर गराम जहां भी रहते हैं नगरों में कह सकते हैं अजगर या ऐसे पसुतों इधर उदर देखने को नहीं मिलेंगे की पर तो हमको बहुत दिखी जाते हैं कि हम देखते हैं पच्छी कभूतर यहां वहां दाना चुम रहा है और एक बिल्ली खात लगाकर बैठी है कि इस कबूतर को कैसे अपना भूजन बना लें तो ये तो नुका छिपी हम प्रतितिन यहां नगर में भी देखते हैं ग्रामों में और बनों में तो ये है निरंतर संगर्स है आप देखते रहते हैं तो ऐसा तो होई ने सकता बिना कुछ किये किसे को भूजन मिल जाए करना तो सभी को पढ़ता है बहुत कुछ पढ़ता है और यही प्रयास करना है कि समाज में हम बैदिक्ष येतना लाएं और लोगों को इस ब्रहमजाल से बचाएं स्वामी जी साधा जीवन उच विचार अभी कहते हैं ये भी इस गलत है न स्वामी जी साधा जीवन उच विचार गलत नहीं है अनावस्च के आप बैभो के दिखावे में पढ़े रहें और अपना असली उदेश भूल जाएं तो ये उचित नहीं होगा उसके लिए कहा गया है साधा जीवन और उच विचार आप साधगी से रहें दिखावे में अपनी उर्जा ब्याई ना करें लेकिन धन अईस्वर जूटाएं और उसे अच्छे कार्य में लगाएं तो ये निर्देश हम देते हैं बैदिक संस्क्रत का अंदर देश ये है आपके अपने ही जो है सोख में अपने दिखावे में ही लगे हैं उतना कितना भी आ रहा है आपके दिखावे प्रद्रसन में ही सब चला जा रहा है इसलिए कहा जाता है सादा जीवनों की बिचार ये बात समझे जाए तो स्काराब्न गूर्टे ठीख रहे है धन्यवाद स्वामी जी अचा स्वामी जी ये जो वंसरत में आता है लोभः पापस से कारणम की लोग पाप का कारण है तो ऐसे मतलब फिर एस्वारिवान पिर कैसे रहेंगे पिर तेन तेन भुन जीता माजरदा का स्विद्धना हम लोगों ने पढ़ा है त्याग पूरुवग भोग करें लोभ ना करें लोभ ये है कि उसके पास है तो जैसे तैसे हमसे चीन लाएं चुरा लाएं हम इसी चुन्ता में पड़े है कि उसके पास है मेरे पास नहीं है ये लोभ है और उचित परस्रम से उसे हम प्राप्त करें और जो प्राप्त हो जाए त्याग पुर्वक भोग करें उसका उपयोग करें विनास न करें दिखावे में पड़े कि हां मेरे पास हो गया तेरे पा वेका भाओ या उसके पास है मेरे पास नहीं है कैसे हम उसे छीन लें यह लोग का भाओ यह हानिका रखाए शालिंता से बिनमरता से परिश्रम से आप अर्जन करें और उपयोग करें यह अच्छी बात है कि धन्यवाद स्वामे जी स्वामे जी नमस्ते जो अपनी पहली लाइन आई हुई है तुवे अगने स्वाह होतो प्रियासा संतु सूर्या है यह अगनी तुम्हें भडी प्रकार से बुलाने वाले प्रिये जन सूर्वीर प्राक्त्रमियो ऐसा इसका असे हैं क्या है हुई हमने तो दात के अनुषार अर्थ कर दिया है और बाकि जिसको जो अर्थ करना हो कलड़ना करता रहे वही कभीर मनिसी में कभीर साहव आ गए रामपाल के घर में तो राभाल जी जाने तुपता गड़ने वाले थने वाले तो बोर अधा जी कि वक्त जाने हैं, हम तो इस तरह की अर्थ नहीं कर सकते हैं. जो तो इस आन्ना पड़ेगा, किस दात उसे कैसे इसका अर्थ हुआ? जिससे अर्थ हो गया है, तो आपको भली प्रकार से आहुद करने वाले, बिलाने वाले प्रियास, प्रियजन, संतु गू, सुरास प्रणी, तो इस स्वाहुद अगनी, यह आप है यहां. स्वाहुद मतले हैं स्वाहम से बिलाए हुए अगनी, शू उत्म प्रकार से आहुद किये गए अगनी, जिसको सब लोग आज पुकारते हैं, ऐसे अग्रणी प्रियजन, सूर्वीर हो, सूर्वीर कहां से आ गया? सूर्या, सूर्या, सूर्या में सूर्वा तो है, ऐस्वर होना, स्रजन करना, प्रेणा करना, यह शूर्वीर कहां से दूसरा है, वो तालिज़ा हो. सूर्या मैं तो आप योद्धा में मतलिजे, सूर्या मतली प्राक्रमी हो, अध्यृमी हो उसतरह से आप ले लीजिए, कोई बात नहीं, हमारे धात में यह अर्ख नहीं है अच्छा, ठीक, नहीं आप प्राक्रम कार्थ नहीं होगा. योद्धा वाला ही पराक्रम में है Yodra का मतलब पुरसार जो पुरसार्ती है युद्धा तो एक कर सकते हैं मैं आपसे कहाना किर्पया दातुज अर्थवाला बेदभास देखें कहीं का हो किसी का हो नहों जो हम लोग पढ़ रहा है वो तो आपके पास होना चाहिए इतना निवेदन तो हमने किया तो यह संभव हो तो यह पुष्टक अगर होगी तो बहुत कुष्ट समस्या है हल करें कि नहीं तो यह हो रहा है अच्छा हो रहा है तुझ तो ही रहा है हम वेकल कहते हैं कुछ ना होने से कुछ होना अच्छा है कि जी तो पुल कि जी आगे बढ़ें कि एटीक है तो मैं समापन करता हूं ओम योःसो आदेते पुरुषः तो अशो आधाम ओम्रम ओम्रम सभीक नमस्टे अम्यो असो आदित्ते पुरुशह सो असो आहम ओम खंब्रम ओम खंब्रम सभीको सादर नमस्ते अम्यो असो आदित्ते पुरुशह सो असो आहम ओम खंब्रम ओम खंब्रम सभीको सादर नमस्ते अम्यो असो आदित्ते पुरुशह सो असो आहम ओम खंब्रम सभीको सादर नमस्ते कल साइन काल सादे साथ बजे इस बेत कच्छा में हम लोग करना मिलते हैं अम्यो असो आहम ओम खंब्रम ओम खंब्रम सभीको सादर नमस्ते साथ इसाथ स्वतनता दिवस्त की सततर विल वस्त गांट पर भी आप सब को आदिक सब्काम नमस्ते इस सभीको बहुत बहुत शुक्काम नाएं ओम स्वस्ति ओम नमस्ते ओम खंब्रम ओम खंब्रम ओम खंब्रम ओम खंब्रम